हम पाठ छः का अध्ययन कर रहे थे, जिसका शीर्षक है पार नज़र के, अर्थात उस नज़र के दूसरी तरफ़ जो हमें दिखाई नहीं देता है, नज़र के, नज़र से काफ़ी दूर ऐसा जो हमें दिखाई नहीं देता है। इस पाठ का हम अध्ययन कर चुके थे आधा। इसमें एक मंगल ग्रह के बारे में कहानी है, जो काल्पनिक कहानी है। इसमें एक छोटू नाम का लड़का होता है। क्या होता है? छोटू नाम का लड़का होता है, उसका पूरा परिवार होता है जो मंगल ग्रह पर बसे हुए होते हैं। तो उससे संबंधित कहानी है जिसको हम आधा पढ़ चुके थे। आगे हम पढ़ते हैं कि किस तरह से छोटू के पापा जो हैं वहाँ पर उसे समझाते हैं कि वो लोग छोटू और कहाँ रहते हैं, ज़मीन के नीचे रहते हैं छोटू वगैरह, और उनका पूरा समाज जो है ज़मीन के नीचे रहता है। ज़मीन के नीचे क्यों रहता है? वातावरण के परिवर्तन के कारण मंगल ग्रह पर जीव मरने लग गए थे काफ़ी सारे, और वह परिवर्तन क्यों हुआ था? सूर्य में परिवर्तन होने के कारण ऐसी स्थिति हुई थी। तो इन जो छोटू के परिवार के लोग जो हैं, ये लोग क्या थे? ये लोग तकनीकी जानते थे, इसलिए इन्होंने क्या किया, ज़मीन के अंदर अपने घर बना लिए और यंत्रों के माध्यम से ये ऑक्सीजन वगैरह ये प्राप्त करते थे। इसलिए क्या हुआ, ये इसके बारे में ये कहानी बताई गई है कि किस तरह से छोटू के पापा उसे सारी चीज़ें समझाती हैं, समझाते हैं। एक दिन क्या होता है कि उन्हें दो अंतरिक्ष यान दिखाई देते हैं। एक अंतरिक्ष यान बिल्कुल मंगल ग्रह के आसपास ही दिखाई देता है। एक अंतरिक्ष यान क्या होता है, बिल्कुल मंगल ग्रह के आसपास दिखाई देता है, जिससे वो लोग आशंकित हो जाते हैं कि ये हमारे आसपास है तो हमें इसका क्या करना चाहिए। वो आपस में क्या करते हैं, सभा बुलाते हैं। क्या करते हैं वो, उस अंतरिक्ष यान, उन अंतरिक्ष यान को देख करके क्या करते हैं, सभा बुलाते हैं। और वहाँ पर जो कार्य, उनका जो समाज है वहाँ पर कार्य करने के लिए अलग-अलग व्यक्ति नियुक्त किए गए हैं। उनको नाम दिया गया नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन। इस तरह से सभा में वो संबोधित करते हुए पूछते हैं कि ये जो अंतरिक्ष यान आ गए हैं, इनका हमें क्या, इनसे, इनके लिए हमें सचेत रहने के लिए, इनसे बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए, हमें क्या करना चाहिए, कौन सी योजना बनानी चाहिए। तो सबसे पहले वो पूछते हैं नंबर एक से, क्या कहते हैं कि नंबर एक आपका क्या ख्याल है। आगे हम पढ़ते हैं, यहाँ तक हम पढ़ चुके थे। आगे हम पढ़ते हैं नंबर एक जो है वो क्या करते थे, कॉलोनी की सुरक्षा की पूरी जिम्मेदारी किसके पास में थी, नंबर एक के पास थी। कॉलोनी की सुरक्षा की जिम्मेदारी किसके पास थी, नंबर एक के पास थी। उन्होंने कुछ कागज़ समेटते हुए बोलना आरंभ किया कि इन दोनों अंतरिक्ष यानों को हम जलाकर खाक कर देने की क्षमता तो रखते हैं, हमारे अंदर इतनी क्षमता है कि हम इन दोनों अंतरिक्ष यानों को जलाकर खाक कर सकते हैं, मगर इससे हमें कोई जानकारी हासिल नहीं हो सकेगी, इससे हमें कोई भी जानकारी प्राप्त नहीं हो पाएगी।
अंतरिक्ष यान बेकार कर हासिल नहीं हो, अंतरिक्ष यान बेकार कर ज़मीन पर उतारने पर मजदूर, मजबूर करने वाला यंत्र हमारे पास नहीं अर्थात अंतरिक्ष यान कर, यान को बेकार करके और उसे हम ज़मीन पर उतार पाए मजबूर करके, ऐसा यंत्र हमारे पास में नहीं है। हालाँकि अगर ये अंतरिक्ष यान अपने आप ही खुद ब खुद ज़मीन पर उतरते हैं तो उन्हें बेकार कर देने की क्षमता हमारे अंदर है, हम उन्हें बेकार कर सकते हैं। मेरी जानकारी के अनुसार इन अंतरिक्ष यानों में सिर्फ़ यंत्र हैं, किसी तरह के जीव इसमें सवार नहीं है। वो क्या कहता है कि मेरे हिसाब से इन अंतरिक्ष यान में केवल यंत्र ही हैं, किसी तरह के जीव इनमें सवार नहीं है। ऐसा कौन कहता है? नंबर एक कहता है। नंबर एक क्या करता है? कॉलोनी की सुरक्षा की पूरी ज़िम्मेदारी किसके पास में है? नंबर एक के पास में है। तो नंबर एक की बात सही लगती है। कौन कहता है? नंबर दो। नंबर दो क्या है? वैज्ञानिक है। वह क्या कहता है कि नंबर एक की बात मुझे सही लगती है। हालाँकि यंत्रों को बेकार कर देने में भी खतरा होता है। क्या होता है? यंत्रों को अगर हम बेकार कर देंगे तो भी उसमें खतरा होता है। इनके बेकार होते ही दूसरे ग्रह के लोग हमारे यंत्रों के बारे में या हमारे बारे में जान जाएँगे कि यहाँ पर भी क्या होता है, जीवन संभव है, जीवन रह रहा है, ऐसा दूसरे जो ग्रहों के लोग जान जाएँगे। इसलिए मेरी राय में सिर्फ़ हमें क्या करते रहना चाहिए, अवलोकन करते रहना चाहिए, उन यंत्रों को देखते रहना चाहिए। अब नंबर तीन बोलता है, ये पहले एक नंबर क्या था, कॉलोनी की ज़िम्मेदारी जिसकी थी वो बोल रहा था, फिर दूसरा दो नंबर बोलता है जो क्या था, वैज्ञानिक था, वह अपनी राय रखता है। अब नंबर तीन अपनी राय रखता है कि जहाँ तक हो सके हमें अपने अस्तित्व को क्या करना चाहिए, छिपा कर ही रखना चाहिए। क्यों? क्योंकि हो सकता है जिन लोगों ने अंतरिक्ष यान भेजे हैं वे कल को इनसे भी बड़े सक्षम अंतरिक्ष यान भेजें। हमें यहाँ का प्रबंध कुछ इस तरह रखना चाहिए, हमें इस तरह से व्यवस्था करनी चाहिए कि इन यंत्रों को ये गलतफहमी हमेशा बनी रहे कि यहाँ पर कुछ भी चीज़ ऐसी महत्वपूर्ण चीज़ नहीं है जो जिससे हमें क्या हो सके, हमें लाभ मिल सके। भाई हमें इन लोगों में ऐसी गलतफहमी हमेशा बनाए रखनी है कि यहाँ पर हमारे जो मंगल ग्रह है इस पर ऐसी कोई महत्वपूर्ण चीज़ नहीं है जो उन लोगों को, जिनसे उन लोगों को क्या मिल सके, लाभ मिल सके, जिनका वो लोग लाभ उठा सकें। अध्यक्ष अध्यक्ष महोदय से मैं ये दरख्वास्त करता हूँ, विनती करता हूँ कि इस तरह का प्रबंध हमारे यहाँ पर किया जाए। कौन कहता है ये? नंबर तीन कहता है, जो क्या कार्य करता है, सामाजिक व्यवस्था का कार्य देखता है। नंबर तीन क्या करता है? सामाजिक व्यवस्था का कार्य देखता है। ठीक है, उनकी बात के जवाब में अध्यक्ष कुछ बोलने ही जा रहे थे कि फ़ोन की घंटी बजती है। उन लोगों की बात सुन करके अध्यक्ष महोदय कुछ बोलने ही जा रहे थे, इतने में क्या होती है, फ़ोन की घंटी बज जाती है। अध्यक्ष महोदय चोंगा उठाते हैं। एक मिनट बाद सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने क्या कहा कि भाइयों, अंतरिक्ष यान जो क्रमांक एक है, पहला अंतरिक्ष यान जो है वह हमारी ज़मीन पर उतर चुका है, वह हमारी ज़मीन के ऊपर उतर चुका है। वह दिन छोटू के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण दिन था।
पापा उसे कंट्रोल रूम में ले गए थे। यहाँ से अंतरिक्ष यान क्रमांक एक क्या कर रहा था? साफ नजर आ रहा था। कैसा अजीब लग रहा है ये। वो क्या कह रहा है छोटू कि कितना अजीब लग रहा है ये, इसके अंदर क्या होगा पापा? वो अपने पापा से पूछता है कि इसके अंदर क्या होगा, ये कितना अजीब लग रहा है। छोटू पापा से पूछता है तो पापा उसके जवाब देते हैं, अभी नहीं बताया जा सकता, दूर से ही इसका निरीक्षण जारी है। उस पर क्या कर रखी है, बराबर नज़र रखी जा रही है। तो इस पेज में हमने क्या पढ़ा है कि इसके लिए समाज में लोगों अलग अलग ज़िम्मेदारी के लिए अलग अलग व्यक्ति नियुक्त किए गए हैं, जिनको क्या दिया है, नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, इस तरह से नंबर दिए गए हैं। तो नंबर एक के पास क्या ज़िम्मेदारी है, कॉलोनी की सुरक्षा की ज़िम्मेदारी है। नंबर दो क्या है, एक वैज्ञानिक है, और नंबर तीन जो है सामाजिक व्यवस्था देखने का कार्य करते हैं। अब हम आगे पढ़ते हैं कि नज़र हमारा बराबर ध्यान है, उसके हर अंग पर हमारा क्या है, नियंत्रण है। उसके हर अंग पर हमारा क्या है, नियंत्रण है। अंतरिक्ष यान के हर अंग पर नियंत्रण है। वक्त आने पर ही हम क्या करेंगे, अगला कदम उठाएँगे। छोटू के पापा उसे कहते हैं कि वक्त आने पर ही हम अगला कदम उठाएँगे। उन्होंने छोटू को एक कंसोल दिखाया, एक कंसोल पैनल सा बना हुआ था जिसमें बहुत सारे बटन रखे हुए थे, वह दिखाया। तो अब अंतरिक्ष यान से एक यांत्रिक हाथ बाहर निकलता है। अंतरिक्ष यान से क्या होता है, एक एक यांत्रिक हाथ बाहर निकलता है। हर पल उसकी लंबाई बढ़ती ही जा रही थी, उस हाथ की हर पल लंबाई बढ़ रही थी। वह शायद ज़मीन पर पहुंचकर मिट्टी उकेर लेना चाहता था, वहाँ की मिट्टी लेना चाहता था। सब लोग स्क्रीन पर दिखाई दिख, स्क्रीन पर दिखाई, सबकी नज़रें कहाँ थी, स्क्रीन के ऊपर थी, सब स्क्रीन की तरफ दिख रहे थे। दिखाई दे रही अंतरिक्ष यान की इस हरकत को ध्यान से देख रहे थे, सिवाय एक के उसका ध्यान कहीं और था। वहाँ पर जो जितने भी लोग थे वो सब स्क्रीन पर देख रहे थे सिवाय एक के। किसके अलावा, छोटू के अलावा। छोटू के ध्यान तो क्या था, कहीं और ही था। छोटू का सारा ध्यान कहाँ पर था, कंसोल पैनल पर, जो उसके पापा ने उसे दिखाया था, जिस पर क्या बने हुए थे, बहुत सारे बटन बने हुए थे। उस कंसोल पैनल पर छोटू का ध्यान था। कंसोल का एक बटन दबाने की अपनी इच्छा को वह रोक नहीं पाया। उसके अंदर ये था कि किसी एक बटन को मैं दबाऊं, तो कंसोल का एक बटन दबाने की अपनी इच्छा को वह रोक नहीं पाया। उसने कौन सा बटन दबा दिया, लाल लाल बटन उसने बरबस ही अपनी ओर खींच रहा था। एक लाल रंग का बटन था, उसे वो बरबस ही अपनी ओर खींच रहा था और उसने क्या किया, उस बटन को दबा दिया और सहसा खतरे की घंटी बजी। अचानक से क्या होता है, खतरे की घंटी बजती है। जैसे ही उस लाल बटन को वह दबाता है तो सबकी निगाहें, सबकी नज़रें कंसोल की तरफ मुड़ जाती हैं। पापा क्या करते हैं, छोटू को अपनी तरफ खींचते हुए उसे एक झापड़ रसीद कर देते हैं, उसे क्या करते हैं, थप्पड़ लगा देते हैं।
और लाल बटन को पूर्व स्थिति में लाकर रख देते हैं। अर्थात उसने क्या किया था, एक लाल बटन को खींच दिया था जिससे वहाँ पर खतरे की घंटी बजती है। तो सब लोग कंसोल पैनल की तरफ देखते हैं कि कंसोल पैनल में क्या हुआ है। तो देखा तो क्या करते हैं, छोटू उस कंसोल पैनल में लाल बटन दबा रहा था, तो उसके पापा उसे क्या करते हैं, अपनी तरफ खींच करते हैं और उसे एक चांटा लगा देते हैं और जो लाल बटन था उसे वापस उसी स्थिति में कर देते हैं। उसने जैसे खींच दिया था तो उसी वापस स्थिति में लाकर रख देते हैं। मगर उस तरफ क्या होता है, जब लाल बटन दबा दिया तो दूसरी तरफ क्या हो जाता है, अंतरिक्ष यान का जो यांत्रिक हाथ था उसकी हरकत जो है अचानक से रुक जाती है, रुक गई और यंत्र जो था वो बेकार हो गया। इधर से अंतरिक्ष यान का हाथ बेकार होता है ऊपर मंगल ग्रह पर, और इधर जो पृथ्वी के ऊपर National Aeronautics and Space Administration, National Aeronautics and Space Administration अर्थात नासा, नासा का पूरा नाम क्या है, National Aeronautics and Space Administration द्वारा प्रस्तुत वक्तव्य ने सबका ध्यान क्या किया, अपनी ओर आकर्षित कर लिया। सब वहाँ पर नासा में लगा कि अब क्या हो गया, हमारा जो अंतरिक्ष यान है वो तो क्या हो गया, वहाँ पहुँच तो गया लेकिन उसका क्या हो गया, यांत्रिक हाथ खराब हो गया। मंगल की धरती पर उतरा हुआ अंतरिक्ष यान वाइकिंग अपना निर्धारित कार्य कर रहा है। हालाँकि किसी अज्ञात कारणवश अंतरिक्ष यान का हा, यांत्रिक हाथ क्या हो गया है, बेकार हो गया है। किसी अज्ञात कारण के कारण उसका हाथ क्या हो गया है, बेकार हो गया। ऐसा नासा में वहाँ पर लोग वहाँ पे समाचार पहुँचने लग गए। नासा के तकनीशियन इसके बारे में जांच कर रहे हैं तथा इस यांत्रिक हाथ को क्या कर रहे हैं, दुरुस्त करने का प्रयास अभी भी जारी है, ऐसी वहाँ पर बोला जा रहा था। इसके कुछ ही दिन बाद पृथ्वी के प्रमुख अखबारों में क्या छपता है कि नासा के तकनीशियन जो हैं उन्होंने रिमोट कंट्रोल के सहारे वाइकिंग को, वाइकिंग क्या था, जो हाथ था, यांत्रिक हाथ था, उसको दुरुस्त करने में सफलता मिली, हाथ को ठीक करने में सफलता मिल गई है। यांत्रिक हाथ ने अब क्या किया है, अब वह मंगल की मिट्टी लेने में, वहाँ के नमूने, मिट्टी के जो नमूने थे वो इकट्ठे करने का कार्य उसने क्या कर दिया, प्रारंभ कर दिया। पृथ्वी के वैज्ञानिक मंगल की इस मिट्टी का अध्ययन करने के लिए बहुत ज़्यादा उत्सुक थे। उन्हें उम्मीद थी कि इस मिट्टी के अध्ययन से क्या हो जाएगा, इस बात का पता लगाया जा सकेगा कि क्या मंगल ग्रह पर भी पृथ्वी की तरह जीव सृष्टि का अस्तित्व है, क्या वहाँ पर भी जीवन संभव है, वहाँ पर भी कुछ लोग रह रहे हैं क्या, यह पता लगाना चाह रहे थे। लेकिन आज भी पृथ्वी पर यह प्रश्न अभी भी क्या बना हुआ है, रहस्य बना हुआ है। अभी भी पृथ्वी वाले लोगों को ये नहीं पता है कि, कि मंगल ग्रह पर जीवन संभव है अथवा नहीं है। इस तरह से ये पाठ पूर्ण होता है। छोटू की एक जो काल्पनिक कहानी थी वो बहुत ही अच्छी थी और छोटू की जो काल्पनिक कहानी थी एक बहुत ही अच्छी थी। इसमें बहुत सारे जो भी प्रश्न बन रहे हैं उनका आप लोगों को ध्यान रखना है।
जैसे इसमें दिया कि कॉलोनी की सुरक्षा की ज़िम्मेदारी किसके जिम्मे थी? नंबर एक के जिम्मे, अर्थात आ जाता है कि नंबर एक का क्या कार्य था? कॉलोनी की सुरक्षा करना। नंबर दो क्या थे? एक वैज्ञानिक थे। नंबर दो क्या थे? एक वैज्ञानिक थे। नंबर तीन का कार्य क्या था? सामाजिक व्यवस्था का काम देखना। नंबर तीन का कार्य क्या था? सामाजिक व्यवस्था का कार्य देखना। तीन नंबर क्या कर रहा था? सामाजिक व्यवस्था का कार्य देखते थे। एक आपके आया था नासा की फुल फॉर्म। नासा की फुल फॉर्म क्या आती है? Aeronautics and space administration. NASA का पूरा नाम क्या हो गया? एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन। याद रखना है अच्छे से, प्रश्न बन सकता है आपके इसका, तो ये ज़रूर आप याद रखना, ठीक है। इसमें आपको दोबारा ये कहानी एक बार पढ़ना बहुत अच्छी कहानी है, और जो भी आपके प्रश्न होमवर्क है वो मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पर ज़रूर सेंड करें। कुछ बच्चों के अलावा किसी का भी होमवर्क नहीं आ रहा है, इसलिए ज़रूर ध्यान दें और होमवर्क आप टाइम पर अपना सबमिट कराएं, ठीक है। धन्यवाद।